हेलो गाइस, आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है कि IPR का फॉर्म स्टेप बाय स्टेप कैसे अप्लाई करें। तो हम IPR की ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं और अप्लाई लिंक पे क्लिक करके सीधा वेबसाइट पे चलते हैं और लॉगिन करते हैं। लॉगिन से पहले सबसे पहले जो इनका यूज़र आईडी पासवर्ड है वो तो लॉगिन कर लेंगे, जिनका नहीं है वो रजिस्टर पर क्लिक करेंगे नीचे, और रजिस्ट्रेशन रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे। पहले नेम के ऑप्शन में अपना फुल नेम डाल देना है, फिर ईमेल एड्रेस में अपना एक मेल आईडी डाल देना है। उसी के साथ मेल आईडी के बाद आपको अपना पासवर्ड डालना है। पासवर्ड आपका अल्फ़ा न्यूमेरिक होना चाहिए, एक वर्ड आप कैपिटल में यूज करिएगा, साथ में एट द रेट या हैश टैग के बाद वन टू थ्री फोर कोई भी अपना न्यूमेरिक वर्ड यूज कर लीजिएगा। फिर कंफर्मेशन के लिए आपको सेम पासवर्ड को रिपीट डाल करके सीधा रजिस्टर पे क्लिक कर देना है, जिससे आपके मेल आईडी पे एक लिंक चला जाएगा। यहाँ ऊपर लिख के आ रहा है प्लीज़ वेरीफाई योर ईमेल, तो जो लिंक आपके मेल आईडी पे गया है उसको आप ओपन करिएगा। ओपन करके उस लिंक को बस क्लिक कर दीजिएगा, जिससे आपका मेल जो है वेरीफाई हो जाएगा। यदि आपका कोई लिंक नहीं गया हुआ है आपके मेल आईडी पे, चलिए हम पहले देख लेते हैं। हमने अपना मेल आईडी और पासवर्ड डाल के हम लॉगिन करेंगे तो ये लॉगिन नहीं होगा, ये आपको फिर वेरीफाई और ईमेल आईडी बोलेगा। जिस तो अगर मेल अगर आपके पास नहीं गया है तो आप फॉरगेट योर पासवर्ड का ऑप्शन चूज करिएगा। यहाँ पे अपना मेल आईडी डाल करके सेंड लिंक पे क्लिक करेंगे तो सेंड पासवर्ड रीसेट लिंक, जिससे एक लिंक चला जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, उस लिंक को अपना ओपन करना है और ओपन करके फिर काट देना है, जिससे आपका जो मेल आईडी है वो वेरीफाई हो जाएगा। यदि दोबारा नहीं जा रहा है तो आप फिर से अपना सेंड पासवर्ड रीसेट लिंक, तो इससे आप दोबारा सेंड कर लीजिएगा। फिर आप IPR की वेबसाइट पे जाइएगा, फिर अप्लाई ऑनलाइन पे जाइएगा। यहाँ सीधा जो अपने यूज़र आईडी आपका मेल आईडी रहेगा, पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया है लॉगिन के लिए, यहाँ पे पासवर्ड टाइप करिएगा और फिर लॉगिन पे क्लिक कर दीजिएगा। ऐसे ही आपका IPR का एप्लीकेशन लिंक ओपन हो जाएगा। एप्लीकेशन लिंक ओपन होने के बाद आपको एडवर्टाइजमेंट में पहले एक बार डिटेल पढ़ लेना है कि क्या बताया हुआ है। और साइड में आप देखेंगे dashboard, admit card, call letter, advertisement दिया हुआ है, तो एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करिएगा। फिर जॉब्स पे जाइएगा। जैसे ही जॉब्स पे जाएंगे तो आपको दिख जाएगा कि scientific_assistant_B का जो है फॉर्म अप्लाई हो रहा है। यहाँ पे क्लिक here लिखा है, क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद देखेंगे आपका फर्स्ट नेम, मिडिल नेम ऐसा लिख के आएगा, बट ये इसके लिए आपको ऐड पर्सनल डिटेल पे क्लिक करेंगे तो वहाँ से ये डिटेल्स आपका वेबसाइट पे अपलोड होगा। हमने क्लिक कर लिया, यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर दे दिया है zero two W two zero two three. फिर पोस्ट कोड के लिए हम अप्लाई करेंगे। हमारे कंडीशन में इलेक्ट्रिकल का पोस्ट कोड है scientific_assistant के लिए। और जॉब लोकेशन की बात करें तो IPR रहने वाला है। Post code scientific_assistant_B already दिया रहा है, दिया हुआ है। हमको रिटन टेस्ट का प्लेस सेलेक्ट करना है, तो हमारे यहाँ सबसे नज़दीकी में दिल्ली है, तो हम उसको अप्लाई करेंगे। Name of applicant, first name, middle name, last name, यहाँ तीन नेम दिया हुआ है। तो यदि आपके पास तीन स्पेस करके नेम है तो फर्स्ट, मिडिल, लास्ट अप्लाई करिएगा। दो है तो फर्स्ट और लास्ट अप्लाई करिएगा, मिडिल छोड़ दीजिएगा। फिर ऐसे ही फादर्स नेम में अगर दो नेम है तो फर्स्ट और लास्ट अप्लाई करिएगा। तीन स्टेप है तो फर्स्ट, मिडिल और लास्ट तीनों टाइप करके अप्लाई करिएगा। फिर सीधे आ जाइएगा डेट ऑफ बर्थ में। यहाँ पे आप, आप लोग अपना डेट ऑफ बर्थ क्लिक करके अप्लाई कर दीजिएगा। डेट ऑफ बर्थ के बाद बर्थ प्लेस, बर्थ प्लेस में आप लोग इंडिया डाल सकते हैं या अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम डाल दे डाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। बट हाँ, यहाँ पे आप इंडिया डाल दीजिए तो कोई दिक्कत नहीं उससे। अपना यहाँ जेंडर चूज करिएगा, मैरिटल स्टेटस डाल दीजिएगा, क्या फिर उसके बाद कैटेगरी, जो भी कैटेगरी है उसमें अप्लाई कर दीजिएगा। पर्सनल डिसेबिलिटी कैंडिडेट यस, बाकी सब नो कर दीजिएगा। एक्स सर्विसमैन, हाँ जो एक्स सर्विसमैन है यस करिएगा, बाकी नो करिएगा। ईडब्ल्यूएस कंडीशन में यस नो अपना अप्लाई कर दीजिएगा। जो स्टूडेंट्स एस सी एस टी या फीमेल कैंडिडेट्स नहीं हैं उनके लिए यहाँ पे क्या है, फिर रिसिप्ट नंबर मांगा जाएगा। तो आप साइट के डैशबोर्ड से सबसे पहले आप एस बी आई कलेक्ट के थ्रू पेमेंट कर लीजिएगा, वहाँ से जो नंबर मिलेगा यहाँ अप्लाई कर दीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट आप है अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डालिएगा। मोबाइल नंबर के बाद आपको डालना है अपना एड्रेस, परमानेंट एड्रेस। तो हाउस नेम, नंबर यदि है तो ठीक है, सोसाइटी है तो ठीक है, नहीं तो फिर केयर ऑफ फादर्स नेम डाल दीजिएगा। फिर विलेज का नाम डालिएगा, डिस्ट्रिक्ट डालिएगा, पिन कोड, फिर अपना स्टेट डाल दीजिएगा।
स्टेट डालने के बाद यदि आपका परमानेंट और करस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो क्लिक कर दीजिएगा, यदि डिफरेंस है तो या करस्पॉन्डेंस एड्रेस भी अपना यहाँ पे डालने के बाद सीधा इसको सेव कर दीजिएगा। हमारा फर्स्ट स्टेज यहाँ पे सेव हो गया है। एडिट का ऑप्शन यहाँ पे दिया है, अगर ज़रूरत पड़े तो एडिट कर लीजिएगा। नेक्स्ट हम चलेंगे क्वालिफिकेशन में। तो हम क्वालिफिकेशन में क्लिक करेंगे और ऐड क्वालिफिकेशन पे क्लिक करते ही हमारा सेकेंड स्टेज स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे हम स्टडी लेवल की बात किया जाए तो आ, हमारे केस में डिप्लोमा है तो हम डिप्लोमा अप्लाई करेंगे। Exam qualification, exam pass, diploma यहाँ भी रहेगा। स्ट्रीम डिसिप्लिन की बात किया जाए तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल के हैं तो मैकेनिकल, सिविल के हैं तो सिविल अप्लाई करिएगा। बोर्ड यूनिवर्सिटी ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो जिस बोर्ड से आपका डिप्लोमा जो भी बोर्ड करा रहा है, जैसे उत्तर प्रदेश के लिए यूपीबीटी है, ठीक है, या किसी का ए आई सी टी ई है, जैसे आई ई आर टी के लिए ए आई सी टी ई रहेगा तो उसको अप्लाई कर दीजिएगा। फिर मार्कशीट जिस डेट को आपको मिला रहता है उस पर डेट पड़ा रहेगा, तो आप मार्कशीट पे पड़े हुए डेट को यहाँ इंटर करिएगा। डेट इंटर होने के बाद सीधा परसेंटेज ऑफ मार्क्स जो डिप्लोमा में आपने फाइनल ईयर में कंप्लीट तीनों ईयर का जो मार्क्स है उसका कम कंप्लीट परसेंटेज इंटर करिएगा। परसेंटेज इंटर करने के बाद अपलोड फाइनल मार्कशीट पे क्लिक करिएगा। यहाँ पे आप चूज फाइल करेंगे। चूज फाइल के बाद आपका फोल्डर ओपन होगा, जो भी फोल्डर का लिंक आप दिए रहेंगे वहाँ से अपना पहले से 150 के बी में अपना पीडीएफ फाइल बना लीजिएगा और उसको यहाँ अपलोड कर दीजिएगा। नेक्स्ट आपका सर्टिफिकेट रहेगा। सर्टिफिकेट भी आपका मैक्सिमम 150 के बी का होना चाहिए। पहले से ही आप पीडीएफ फॉर्मेट में बना के रखिएगा और यहाँ सीधे अपलोड करके सेव कर दीजिएगा। हमारा सेकंड स्टेज यहाँ पे क्वालिफिकेशन अपलोड हो गया है। फिर हम चलेंगे डैशबोर्ड साइड में और एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखेंगे अपलोड फाइल आ जाएगा। हमारा पर्सनल डिटेल हो गया, क्वालिफिकेशन हो गया। अब हम सीधे अपलोड फाइल, अपलोड फाइल में आपका photo, signature, category certificate, E W S certificate, ये सब यहाँ पे मांगा जाएगा, जिसको स्टेप बाय स्टेप आपको वन बाय वन क्या करना है, सेलेक्ट करके अपलोड करना है। इसके लिए सबसे पहले डॉक्यूमेंट नेम में क्लिक करेंगे।
यहाँ देखिए photograph, signature, age proof, category, free receipt, P W B D, W S, ये सभी दिया है। वन बाई वन जिसके पास जो भी है इसको आपको अपलोड करना है। तो फर्स्ट आप फोटोग्राफ करिएगा, अपना फाइल चूज करिएगा। फोटोग्राफ भी आपका मैक्सिमम 150 के जी के बी का होना चाहिए। उसको अपलोड करने के बाद नेक्स्ट आप इसको अपलोड करिए, फिर नेक्स्ट ऐड अपलोड फाइल करिएगा। सेकेंड टाइम आप सिग्नेचर को करिएगा, सिग्नेचर भी आपका 150 के बी का होना चाहिए मैक्सिमम साइज उसकी। उसको आप क्लिक करके यहाँ पे अपलोड करिएगा और जब अपलोड करते हुए सेव करते जाइए। फिर थर्ड करिएगा अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट या फिर एज सर्टिफिकेट, तो यहाँ पे एज प्रूफ करिएगा। फिर चूज फाइल, वो भी आपका 150 के बी का ही होना चाहिए पीडीएफ फाइल में, वो पहले बना लीजिएगा। यहाँ पे हाई स्कूल का जो सर्टिफिकेट होता है वही एज प्रूफ माना जाता है गवर्नमेंट संस्था में, उसको अपलोड करिएगा। फिर ऐड अपलोड फाइल करिएगा, इस बार कैटेगरी चूज करिएगा। कैटेगरी का फाइल पहले से ही 150 के बी का बना के रखिए, उसको यहाँ पे अपलोड करके सेव करिएगा। ये हमारा फोटोग्राफ, सिग्नेचर, एज प्रूफ और कैटेगरी Update हो गया। बाकी इसके अलावा यहाँ पे कोई ऐसे भी डॉक्यूमेंट नहीं है हमारे स्तर से जो यहाँ अपलोड करना है, तो हम सीधा रिटर्न डैशबोर्ड पे चलेंगे और एडवर्टाइजमेंट में क्लिक करके एक्सपीरियंस ओपन करेंगे। जिसके पास एक्सपीरियंस है वो स्टूडेंट्स यहाँ पे अप्लाई करेगा, जिसके पास नहीं है, यहाँ ये ऐसी वैकेंसी है कि एक्सपीरियंस की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है तो नहीं अप्लाई करेंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे प्रीव्यू एंड सबमिट। हमारा सारा डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया, हमने इसको ओपन कर लिया है प्रीव्यू के लिए। अब एक बार हम पूरा डिटेल अपना application name, father's name, date of birth, gender, category, ठीक है, disability, mobile number, nationality, email ID, marital status, receipt number, ठीक है, पूरा डिटेल्स चेक कर लेंगे। जॉब लोकेशन हो गया, ठीक है, ई डब्ल्यू एस है कि नहीं, यस नो करके अपना परमानेंट एड्रेस डिटेल में चेक कर लीजिएगा कि सोसाइटी नेम, हाउस नेम क्या है, प्लेस एरिया, विलेज, ठीक है। इसके बाद अपना सिटी डिस्ट्रिक्ट चेक करेंगे कि सही है कि नहीं, पिन कोड देख लीजिएगा, स्टेट और अपना डिटेल चेक करने के बाद लास्ट में अपना क्वालिफिकेशन ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि diploma electrical engineering, mechanical, civil जो भी अप्लाई किए हैं, बोर्ड चेक करिएगा। और जो मार्कशीट पे डेट है उसको तो कंपलसरी चेक करिएगा कि सेम है कि नहीं, क्योंकि सिलेक्शन होने के बाद वो आपको लेके जाना पड़ेगा। फिर आप सीधा परसेंटेज ऑफ मार्क्स चेक करिएगा।
लास्ट में देख लीजिए आपका फ़ोटोग्राफ्स वगैरह अपलोड है कि नहीं है। यहाँ पे उसका फाइल अपलोड नंबर दिया रहेगा और नीचे आपका सिग्नेचर दिखेगा। इसके बाद अगर चेंज करना है तो डैशबोर्ड में जाइएगा, पर्सनल डिटेल्स में, वहाँ पे जो भी पर्सनल डिटेल क्वालिफिकेशन वगैरह आप क्लिक करेंगे तो एडिट का ऑप्शन दिखेगा। वहाँ से एडिट करके जो भी चेंज करना है आप चेंज कर लीजिएगा अगर कोई भी फॉल्ट दिख रही है। उसके बाद फिर उसको फाइनल प्रीव्यू एंड सबमिट में आइएगा और कंप्लीट सबमिट करिएगा। सबमिट करने के बाद आपको डाउनलोड पीडीएफ दिखेगा। यहाँ से आप क्लिक करके अपने डॉक्यूमेंट का पीडीएफ जो है डाउनलोड करके फोल्डर में चेक कर लीजिएगा कि आपने जो अप्लाई किया है सही किया है कि नहीं। यदि कोई भी गड़बड़ी होती है तो आप री अप्लाई कर सकते हैं। जो आपका लास्ट सबमिशन वाला फॉर्म रहेगा वो आपका फाइनल माना जाएगा। यहाँ आप अपना डिटेल्स देख सकते हैं पीडीएफ में कि कोई फॉल्ट तो नहीं है जो आपने अप्लाई किया है।